C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा 7 की विज्ञान की पाठ्यपुस्तक। प्रस्तुत है इस पुस्तक का पाठ चौदह है। पाठ चौदह है विद्युत धारा और इसके प्रभाव। पृष्ठ एक सौ उनहत्तर। आपने कक्षा छह के अध्याय बारह में सुझाए गए खेल आपका हाथ कितना स्थिर है को खेलने का प्रयास किया होगा। यदि नहीं तो आप अब इसे करें। बूझो तथा पहेली ने भी कक्षा छह में सुझाए अनुसार खेल के लिए एक विद्युत परिपथ संयोजित किया। उन्होंने अपने परिवार और मित्रों के साथ परीक्षण करके काफी मनोरंजन किया। उन्हें इस खेल में कितना आनंद आया कि उन्होंने ये निश्चय किया कि वे दूसरे शहर में रहने वाले चचेरे भाई को इस खेल को खेलने का सुझाव देंगे। अतः पहेली ने एक स्वच्छ चित्र बनाया और उसमें ये बताया कि विविध विद्युत अवयवों को कैसे संयोजित किया जाना है, जैसा कि चित्र 14.1 में दिया गया है। यहाँ पृष्ठ एक सौ उनहत्तर पर चित्र 14.1 दिया गया है। इस चित्र में आपका हाथ कितना स्थिर है के परीक्षण की व्यवस्था को बताया गया है। क्या आप ये परिपथ आसानी से खींच सकते हैं? इससे बूझो ने ये जानना चाहा कि क्या इन विद्युत अवयवों को निरूपित करने का कोई आसान उपाय है?
चौदह दशमलव एक। विद्युत अवयवों के प्रतीक। कुछ सामान्य विद्युत अवयवों को प्रतीकों द्वारा निरूपित किया जा सकता है। सारणी चौदह दशमलव एक में कुछ विद्युत अवयवों और उनके प्रतीक बताए गए हैं। आपको विभिन्न पुस्तकों में इन अवयवों के विभिन्न प्रतीक मिल सकते हैं। तथापि इस पुस्तक में हम यहाँ पर बताए गए प्रतीकों का ही उपयोग करेंगे। इन प्रतीकों को ध्यानपूर्वक समझिए। विद्युत सेल के प्रतीक पर ध्यान दीजिए। इसमें एक लंबी रेखा तथा दूसरी छोटी परंतु मोटी समांतर रेखा है। क्या आपको याद है कि विद्युत सेल में एक धन टर्मिनल तथा एक ऋण टर्मिनल होता है? विद्युत सेल के प्रतीक में लंबी रेखा धन टर्मिनल को तथा छोटी व मोटी रेखा ऋण टर्मिनल को निरूपित करती है। स्विच के लिए ऑन स्थिति तथा ऑफ स्थिति चित्र में बताए गए प्रतीकों के अनुसार निरूपित की जाती है। परिपथ के विविध अवयवों को संयोजित करने में उपयोग होने वाले संयोजक तार रेखाओं द्वारा निरूपित किए जाते हैं।
सारणी 14.1 में एक बैटरी तथा उसका प्रतीक भी दिया गया है। क्या आप जानते हैं कि बैटरी क्या होती है? बैटरी के प्रतीक को ध्यान से समझिए। क्या अब आप बता सकते हैं कि बैटरी क्या हो सकती है? कुछ क्रियाकलापों के लिए हमें एक से अधिक सेलों की आवश्यकता हो सकती है। अतः हम चित्र 14.2 में बताए अनुसार दो या अधिक सेलों को एक साथ उपयोग करते हैं। ध्यान दीजिए, एक सेल का धन टर्मिनल दूसरे सेल के ऋण टर्मिनल से संयोजित किया जाता है। दो या अधिक सेलों के इस प्रकार के संयोजन को बैटरी कहते हैं। पृष्ठ 170।
पृष्ठ 170 पर सारणी 14.1 दी गई है। इसमें विद्युत परिपथ के कुछ अवयवों के प्रतीक बताए गए हैं। दो भागों में इस सारणी को विभाजित किया है। पहले भाग में विद्युत अवयव और दूसरे भाग में विद्युत अवयव के प्रतीक लिखे गए हैं। सबसे पहला विद्युत अवयव है विद्युत सेल। यहां पर पीले रंग के विद्युत सेल का एक चित्र भी दिया गया है और इसी के सामने विद्युत सेल का प्रतीक दिया गया है।
अगला अवयव है विद्युत बल्ब। इसी के सामने इसका प्रतीक दिया गया है।
अगले अवयव हैं स्विच ऑन स्थिति में और स्विच ऑफ स्थिति में।
इसके बाद है बैटरी और संयोजी तार।
टॉर्च, ट्रांजिस्टर, रेडियो, खिलौने, टीवी, रिमोट कंट्रोल जैसी कई युक्तियों में बैटरी उपयोग की जाती है। तथापि इनमें से कुछ युक्तियों में विद्युत सेलों को सदैव ही चित्र 14.2 में बताए अनुसार एक के बाद एक दूसरे को नहीं रखा जाता है। कभी-कभी सेलों को एक के साथ दूसरे से सटाकर रखा जाता है। तब फिर सेलों के टर्मिनलों को किस प्रकार संयोजित करते हैं? किसी भी युक्ति के बैटरी वाले खाने को ध्यान से समझिए। प्रायः इसमें एक मोटा तार अथवा धातु की पत्ती होती है जो एक सेल के धन टर्मिनल को दूसरे सेल के ऋण टर्मिनल से जोड़ती है, जैसा कि चित्र 14.3 में बताया गया है। बैटरी के खानों में सेलों को सही ढंग से रखने के उद्देश्य से आपकी सहायता के लिए यानी इन पर प्लस तथा माइनस चिन्ह अंकित होते हैं। यहां पृष्ठ 170 पर चित्र 14.2 दिया गया है। इसके ए भाग में दो सेलों की बैटरी और बी भाग में चार सेलों की बैटरी दी गई है।
इसी पृष्ठ पर चित्र 14.3 भी दिया गया है। इसमें बैटरी बनाने के लिए दो सेलों को एक साथ संयोजित करना बताया गया है।
अपने क्रियाकलापों के लिए बैटरी बनाते समय हम सेलों को कैसे संयोजित कर सकते हैं? आप चित्र 14.4 में बताए अनुसार लकड़ी के एक गुटके, लोहे की दो पत्तियों तथा रबड़ के छल्लों का उपयोग करके एक सेल होल्डर बना सकते हैं। ये आवश्यक है कि रबड़ के छल्ले धातु की पत्तियों को कसकर जकड़े रखें, जैसा कि चित्र 14.4 में दिया गया है। पृष्ठ 171। दो या अधिक सेलों की बैटरियाँ बनाने के लिए आप सेल होल्डर बाजार से भी खरीद सकते हैं। इनमें सेलों को उचित ढंग से इस प्रकार व्यवस्थित कीजिए कि एक सेल का धन टर्मिनल दूसरे सेल के ऋण टर्मिनल से संयोजित हो, जैसा कि चित्र 14.5 में बताया गया है। चित्र 14.5 में बताए अनुसार सेल होल्डर की धातु की दो क्लिपों में प्रत्येक के साथ तार का एक टुकड़ा संयोजित कीजिए। आपकी बैटरी उपयोग के लिए तैयार है। यहाँ पृष्ठ 171 पर चित्र 14.5 में एक और प्रकार का सेल होल्डर दिया गया है। किसी बैटरी को निरूपित करने के लिए उपयोग किए जाने वाला प्रतीक सारणी 14.1 में बताया गया है। आइए अब हम सारणी 14.1 में बताए गए प्रतीकों का उपयोग करके किसी विद्युत परिपथ का परिपथ आरेख खींचें।
पहेली तथा बूझो ये जानना चाहते हैं कि क्या ट्रैक्टरों, ट्रकों तथा इन्वर्टर में उपयोग होने वाली बैटरियाँ भी सेलों से बनी हैं। तब फिर इन्हें बैटरी क्यों कहते हैं? क्या आप इस प्रश्न का उत्तर पता लगाने में इनकी सहायता कर सकते हैं? यहाँ पृष्ठ 171 पर चित्र 14.6 दिया गया है, जिसमें ट्रक की बैटरी तथा इसका काट चित्र दिया गया है।
क्रियाकलाप 14.1 चित्र 14.7 में बताए अनुसार विद्युत परिपथ बनाइए। आपने कक्षा 6 में इस प्रकार के परिपथ का उपयोग एक बल्ब को दीप्त करने के लिए किया था। क्या आपको याद है कि बल्ब केवल तभी दीप्त होता है जब स्विच ऑन की स्थिति में होता है? जैसे ही स्विच ऑन की स्थिति में पहुँचता है, वैसे ही बल्ब दीप्त हो जाता है। यहाँ पृष्ठ 171 पर चित्र 14.7 में एक विद्युत परिपथ का चित्र दिया गया है।
इस विद्युत परिपथ की प्रतिलिपि अपनी नोटबुक में बनाइए। विविध विद्युत अवयवों के प्रतीकों का उपयोग करके इस विद्युत परिपथ का परिपथ आरेख खींचिए। क्या आपका आरेख चित्र 14.8 में बताए गए आरेख जैसा ही है?
यहाँ पृष्ठ 171 पर चित्र 14.8 दिया गया है। चित्र 14.7 में बताए गए विद्युत परिपथ का परिपथ आरेख इस चित्र में दिया गया है।
पृष्ठ एक सौ बहत्तर।
प्रतीकों का उपयोग करके विद्युत परिपथ आरेख खींचना काफी आसान होता है, इसलिए सामान्यतः हम विद्युत परिपथों को परिपथ आरेखों से निरूपित करते हैं। चित्र 14.9 द्वारा एक अन्य विद्युत परिपथ आरेख बताया गया है। क्या यह चित्र 14.8 में बताए गए परिपथ जैसा ही है? इन दोनों परिपथों में क्या अंतर है? यहाँ पृष्ठ 172 में चित्र 14.9 दिया गया है। इस चित्र में एक अन्य परिपथ आरेख बताया गया है। क्या चित्र 14.9 में बताए गए विद्युत परिपथ में बल्ब दीप्त होगा? याद कीजिए, बल्ब केवल तभी दीप्त होता है जब स्विच ऑन की स्थिति में हो तथा परिपथ बंद हो।
बल्ब में एक पतला तार होता है जिसे तंतु अथवा फिलामेंट कहते हैं। ये तभी दीप्त होता है जब इससे विद्युत धारा प्रवाहित होती है। यदि बल्ब का तंतु टूट जाता है तो वो फ्यूज हो जाता है। ध्यान दीजिए, कुंजी अथवा स्विच को परिपथ में कहीं पर भी लगाया जा सकता है। जब स्विच ऑन की स्थिति में होता है तो बैटरी के धन टर्मिनल से बैटरी के ऋण टर्मिनल तक परिपथ पूरा होता है। परिपथ को तब बंद कहा जाता है तथा सारे परिपथ में तुरंत विद्युत धारा प्रवाहित होने लगती है। जब स्विच ऑफ की स्थिति में होता है तो परिपथ अधूरा होता है, तब इसे खुला परिपथ कहते हैं। इस स्थिति में परिपथ के किसी भी भाग में कोई विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होती है।
यहाँ पृष्ठ 172 पर एक चेतावनी दी गई है। विद्युत मेन्स में संयोजित दीप्त विद्युत बल्ब को कभी ना छुएँ। ये अत्यधिक तप्त हो सकता है तथा आपका हाथ जल सकता है। विद्युत मेन्स, विद्युत जनित्र अथवा इन्वर्टर की विद्युत आपूर्ति से कभी भी छेड़छाड़ ना करें। आपको विद्युत आघात लग सकता है जो घातक हो सकता है। यहाँ सुझाए गए सभी क्रियाकलापों के लिए केवल विद्युत सेलों का ही उपयोग कीजिए। यदि बल्ब का तंतु टूट जाए तो क्या तब भी परिपथ पूरा होगा? क्या तब भी बल्ब दीप्त होगा?
आपने ये ध्यान दिया होगा कि दीप्त बल्ब गर्म हो जाता है। क्या आप जानते हैं ऐसा क्यों होता है?
चौदह दशमलव दो। विद्युत धारा का तापीय प्रभाव। क्रियाकलाप चौदह दशमलव दो। एक विद्युत सेल, एक टॉर्च बल्ब, एक स्विच तथा संयोजक तार लीजिए। चित्र चौदह दशमलव नौ में बताए अनुसार एक विद्युत परिपथ बनाइए। ये क्रियाकलाप केवल एक सेल का उपयोग करके किया जाना है। स्विच को ऑफ की स्थिति में रखिए। क्या बल्ब दीप्त होता है? बल्ब को छूकर देखिए। अब स्विच को ऑन की स्थिति में लाइए और बल्ब को एक मिनट अथवा कुछ अधिक समय तक दीप्त रहने दीजिए। बल्ब को फिर छूकर महसूस कीजिए। क्या आप कोई अंतर अनुभव करते हैं? स्विच को ऑफ की स्थिति में लाकर कुछ समय पश्चात फिर से बल्ब को छूकर महसूस कीजिए।
क्रियाकलाप चौदह दशमलव तीन। चित्र चौदह दशमलव दस में बताए अनुसार विद्युत परिपथ बनाइए। लगभग 10 सेंटीमीटर लंबा नाइक्रोम तार का एक टुकड़ा लेकर इसे दो कीलों के बीच बांधिए। आपको नाइक्रोम का तार विद्युत साधित्रों की मरम्मत करने वाली किसी दुकान से प्राप्त हो सकता है, अथवा आप किसी विद्युत हीटर के बेकार तापन अवयव का तार उपयोग में ला सकते हैं। इस तार को स्पर्श कीजिए। अब स्विच को ऑन की स्थिति में लाकर परिपथ में विद्युत धारा प्रवाहित कीजिए। कुछ सेकंड के पश्चात तार को स्पर्श कीजिए। इसे अधिक समय तक पकड़े मत रखिए। परिपथ में विद्युत धारा बंद कीजिए। कुछ मिनटों के पश्चात तार को पुनः स्पर्श कीजिए।
पृष्ठ एक सौ तिहत्तर।
यहाँ पृष्ठ 173 पर चित्र 14.10 दिया गया है। इस चित्र में नाइक्रोम तार का उपयोग करके विद्युत परिपथ बनाना बताया गया है।
यहाँ पर एक चेतावनी दी गई है। सावधान, स्विच को ऑन की स्थिति में अधिक समय तक न रखें। ऐसा करने से सेल अतिशीघ्र दुर्बल हो सकता है। जब किसी तार से कोई विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो वह तप्त हो जाता है। इसे विद्युत धारा का तापीय प्रभाव कहते हैं। क्या आप किसी ऐसे विद्युत साधित्र का नाम बता सकते हैं जिसमें विद्युत धारा के तापीय प्रभाव का उपयोग होता है? ऐसे साधित्रों की एक सूची बनाइए। आपने कमरों को गर्म करने अथवा खाना पकाने में उपयोग होने वाले विद्युत तापक पाए होंगे, जैसा कि चित्र चौदह दशमलव एक एक के भाग ए में दिया गया है। इन सभी में तारों की एक कुंडली होती है। तार की इस कुंडली को विद्युत तापन अवयव अथवा केवल अवयव या एलिमेंट कहते हैं। आपने ये ध्यान दिया होगा कि जब इन साधित्रों को विद्युत मेन से संयोजित करके स्विच को ऑन की स्थिति में लाते हैं तो इनके अवयव रक्त तप्त होकर ऊष्मा देने लगते हैं। यहाँ पृष्ठ 173 पर चित्र 14.11 भाग ए दिया गया है। इसमें खाना पकाने में उपयोग होने वाला कोई विद्युत तापक यानी हीटर दिया गया है। किसी तार में उत्पन्न ऊष्मा का परिमाण उस तार के पदार्थ की धातु जिससे ये बना है, लंबाई तथा मोटाई पर निर्भर करता है। अतः विभिन्न आवश्यकताओं के लिए विभिन्न पदार्थों तथा विभिन्न लंबाई एवं मोटाई के तार उपयोग किए जाते हैं।
विद्युत परिपथों को जोड़ने में प्रयोग होने वाले तार, यानी संयोजी तार, सामान्यतः गर्म नहीं होते। इसके विपरीत कुछ विद्युत साधित्रों के अवयव इतने अधिक तप्त हो जाते हैं कि आसानी से समझ में आते हैं। बूझो विद्युत इस्त्री का अवयव नहीं समझ पाया। पहेली ने उसे बताया कि निमज्जन तापक यानी इमर्शन हीटर, हॉट प्लेट, विद्युत इस्त्री, गीजर, विद्युत केतली, हेयर ड्रायर जैसे विद्युत साधित्रों में अवयव के ऊपर आवरण होता है। क्या आपने किसी विद्युत साधित्र का अवयव समझा है? यहाँ चित्र 14.11 भाग बी दिया गया है। इस चित्र में विद्युत इस्त्री का तापन अवयव दिया गया है।
पृष्ठ 174। विद्युत बल्ब के तंतु इतने उच्च ताप तक तप्त हो जाते हैं कि दीप्त होकर प्रकाश देना आरंभ कर देते हैं, जैसा कि चित्र 14.12 में दिया गया है। यहाँ पृष्ठ 174 पर चित्र 14.12 में विद्युत बल्ब का दीप्त तंतु दिया गया है। यदि किसी तार से बड़े परिमाण की विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो तार इतना अधिक तप्त हो सकता है कि वह पिघलकर टूट जाएगा। परंतु क्या यह संभव है कि कोई तार पिघलकर टूट जाए? आइए इसका परीक्षण करें।
क्रियाकलाप 14.4 जिस विद्युत परिपथ का उपयोग हमने क्रियाकलाप 14.3 में किया था, उसे फिर से बनाइए, परंतु इस बार सेल के स्थान पर चार सेलों की बैटरी का उपयोग कीजिए। साथ ही नाइक्रोम तार के स्थान पर इस्पात ऊर्ण यानी स्टील वूल का तार या पतली लड़ी बांधिए। इस्पात ऊर्ण के जूने का उपयोग प्रायः रसोई घरों में बर्तनों को साफ करने में होता है तथा ये किराने की दुकानों पर उपलब्ध होता है। यदि कमरे में विद्युत पंखा चल रहा हो तो उसका स्विच ऑफ कर दीजिए। कुछ समय के लिए परिपथ से विद्युत धारा प्रवाहित करिए।
इस्पात ऊन के तार अथवा लड़ी का ध्यान से प्रेक्षण कीजिए। नोट कीजिए, क्या होता है? क्या इस्पात ऊन का तार या लड़ी पिघलकर टूटती है?
प्रकाश उत्पन्न करने के लिए ताप दीप्त बल्बों का प्रायः उपयोग होता है, लेकिन ये ऊष्मा भी देता है। इसका अर्थ ये है कि प्रयुक्त विद्युत का एक भाग ऊष्मा उत्पन्न करने में व्यय होता है। ये वांछनीय नहीं है, क्योंकि इससे विद्युत की क्षति होती है। प्रतिदीप्त नलिकाएँ यानी फ्लोरोसेंट ट्यूबलाइट तथा संहत प्रतिदीप्त लैंप यानी सीएफएल्स इनसे बेहतर दक्ष प्रकाश स्रोत हैं। आजकल प्रकाश उत्सर्जक डायोड यानी एलईडी बल्बों का उपयोग बढ़ रहा है। एक निश्चित तीव्रता का प्रकाश उत्पन्न करने के लिए तापदीप्त बल्बों, प्रतिदीप्त नलिकाओं तथा संहत प्रतिदीप्त लैंपों की तुलना में एलईडी बल्ब विद्युत का कम उपयोग करते हैं। इस प्रकार एलईडी बल्ब बहुत ही विद्युत दक्ष हैं और इसीलिए इन्हें प्राथमिकता दी जा रही है। यहाँ पृष्ठ 174 पर चित्र 14.13 में विद्युत बल्ब, ट्यूबलाइट, सीएफएल तथा एलईडी दिए गए हैं। ऐसे विद्युत साधित्र तथा गैजेट को प्रयोग करने की सलाह दी जाती है जो विद्युत दक्ष हों। भारतीय मानक ब्यूरो, नई दिल्ली उत्पादों को मानक चिन्ह प्रदान करता है, जिसे मार्क कहते हैं, जो कि उत्पादों पर दिए गए विनिर्देशों की अनुरूपता का आश्वासन देता है। नोट: प्रतिदीप्त नलिकाओं तथा सीएफएल में पारे का वाष्प होता है, जो कि विषैला होता है। अतः खराब प्रतिदीप्त नलिकाओं तथा सीएफएल का निपटारा सावधानी पूर्वक किया जाना चाहिए। पृष्ठ 175। यहाँ पृष्ठ 175 पर चित्र 14.14 दिया गया है। इसमें विद्युत साधित्रों में उपयोग होने वाले फ्यूज को बताया गया है।
कुछ विशेष पदार्थों के बने तारों से जब अधिक विद्युत धारा प्रवाहित होती है, तब वे शीघ्र ही पिघलकर टूट जाते हैं। इन तारों का उपयोग विद्युत फ्यूज बनाने में किया जाता है, जैसा कि चित्र 14.14 में बताया गया है। सभी भवनों में प्रत्येक विद्युत परिपथ में फ्यूज लगाए जाते हैं। प्रत्येक विद्युत परिपथ में से प्रवाहित की जा सकने वाली विद्युत धारा की कोई अधिकतम सीमा होती है, जिसे उसमें से सुरक्षापूर्वक प्रवाहित किया जा सकता है। यदि किसी दुर्घटनावश विद्युत धारा का मान इस सुरक्षा सीमा से अधिक हो जाता है तो तार अति तप्त हो सकते हैं, जिससे आग लग सकती है।
यदि परिपथ में उचित फ्यूज लगा है तो ये पिघल जाएगा, जिससे परिपथ टूट जाएगा। अतः फ्यूज सुरक्षा युक्ति है, जो विद्युत परिपथ की क्षति तथा संभावित आग के प्रति सुरक्षा प्रदान करती है। यहाँ पृष्ठ 175 पर एक सावधानी दी गई है। कभी भी मुख्य परिपथ से संयोजित विद्युत फ्यूज की स्वयं जाँच पड़ताल करने का प्रयास नहीं करना चाहिए। तथापि आप विद्युत परिपथों की मरम्मत करने वाली दुकान पर जाकर बेकार हो गए फ्यूजों की नए फ्यूज से तुलना कर सकते हैं।
विद्युत परिपथों में अत्यधिक विद्युत धारा प्रवाहित होने का एक कारण विद्युत तारों में परस्पर सीधा संपर्क हो जाना होता है। ऐसा टूट-फूट अथवा तारों के विद्युत रोधन के हटने के कारण हो सकता है। इससे लघुपथन यानी शॉर्ट सर्किट हो सकता है। अत्यधिक धारा प्रवाहित होने का एक कारण एक ही सॉकेट से कई युक्तियों को संयोजित करना हो सकता है। इससे परिपथ में अतिभारण हो सकता है। आपने समाचार पत्रों में अतिभारण तथा लघु पतन के कारण लगने वाली आगों के बारे में पढ़ा होगा।
विभिन्न प्रकार के कार्यों के लिए भिन्न-भिन्न प्रकार के फ्यूज उपयोग किए जाते हैं। चित्र 14.14 में हमारे घरों में उपयोग होने वाले फ्यूज दिए गए हैं। चित्र 14.15 में दिए गए फ्यूजों का व्यापक उपयोग विद्युत साधित्रों में किया जाता है। हमने विद्युत धारा के तापीय प्रभाव का प्रेक्षण किया और इसका अपने लाभ के लिए उपयोग कैसे करें, इसके बारे में सीखा। क्या विद्युत धारा के अन्य प्रभाव भी हैं? यहाँ पृष्ठ 175 पर चित्र 14.15 दिया गया है। इसमें विद्युत फ्यूज तथा फ्यूज होल्डर दिए गए हैं।
पृष्ठ एक सौ छिहत्तर। आजकल फ्यूज के स्थान पर लघु परिपथ विच्छेदकों यानी एमसीबीज का उपयोग निरंतर बढ़ता जा रहा है। जब किसी परिपथ में विद्युत धारा सुरक्षा सीमा से अधिक हो जाती है तो ये ऐसे स्विच होते हैं जो स्वतः ही ऑफ हो जाते हैं। आप इन्हें फिर से ऑन कर दें तो परिपथ पुनः पूरा हो जाता है। डब्बे पर भी आईएसआई चिन्ह अवश्य जानिए। यहाँ पृष्ठ 176 पर चित्र 14.16 दिया गया है। इसमें लघु परिपथ विच्छेदक का चित्र दिया गया है।
यहाँ पर एक सावधानी दी गई है। लिखा है, सदैव आईएसआई चिन्ह वाले उचित फ्यूजों जिनका उल्लेख किसी विशेष अनुप्रयोग के लिए किया गया हो, का ही उपयोग करना चाहिए। फ्यूज के स्थान पर किसी भी तार अथवा धातु की पट्टी का उपयोग कदापि नहीं करना चाहिए।
चौदह दशमलव तीन। विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव। क्रियाकलाप चौदह दशमलव पाँच। उपयोग की जा चुकी माचिस की डिब्बी की कार्डबोर्ड ट्रे लीजिए। इसके चारों ओर विद्युत तार के कुछ फेरे लपेटिए। ट्रे के भीतर एक छोटी चुंबकीय सुई रखिए। अब इस तार के स्वतंत्र सिरों को चित्र 14.17 में बताए अनुसार स्विच से होते हुए विद्युत सेल से संयोजित कीजिए। जिस दिशा की ओर चुंबकीय सुई संकेत करती है, उसे नोट कीजिए। चुंबकीय सुई के निकट एक छड़ चुंबक लाइए। अब समझिए क्या होता है। अब चुंबक को हटाकर चुंबकीय सुई को ध्यान से समझते हुए स्विच को ऑन की स्थिति पर लाइए। आप क्या पाते हैं? क्या चुंबकीय सुई विक्षेपित होती है? स्विच को वापस ऑफ़ की स्थिति पर ले जाइए। क्या चुंबकीय सुई वापस अपनी आरंभिक स्थिति पर आती है? इस प्रक्रिया को कई बार दोहराइए। यह प्रयोग क्या संकेत देता है? यहाँ पृष्ठ 176 पर चित्र 14.17 दिया गया है। इस चित्र में विद्युत धारा का चुंबकीय सुई पर प्रभाव दिया गया है।
हम जानते हैं कि चुंबकीय सुई एक लघु चुंबक होती है, जो उत्तर दक्षिण दिशा की ओर संकेत करती है। जब हम कोई चुंबक इसके निकट लाते हैं तो सुई विक्षेपित हो जाती है। हमने ये भी पाया कि जब चुंबकीय सुई के निकट रखे तार में विद्युत धारा प्रवाहित होती है, तब भी सुई विक्षेपित होती है। क्या आप इन दोनों प्रेक्षणों में कोई संबंध स्थापित कर सकते हैं? क्या किसी तार में विद्युत धारा प्रवाहित करने पर वह तार चुंबक की भांति व्यवहार करता है? पृष्ठ 177।
इसी प्रकार के प्रेक्षण ने हैंस क्रिश्चियन ऑस्ट्रेंड नामक वैज्ञानिक को भी आश्चर्यचकित किया था। इस वैज्ञानिक का चित्र चित्र चौदह दशमलव अठारह पर दिया गया है। वे ऐसे पहले व्यक्ति थे जिन्होंने ये पाया कि जब भी किसी तार से विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो उसके पास रखी चुंबकीय सुई में विक्षेप होता है। अतः जब किसी तार से विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो वो चुंबक की भांति व्यवहार करता है। इसे विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव कहते हैं। वास्तव में विद्युत धारा का उपयोग चुंबकों के निर्माण में किया जाता है। क्या यह आपको आश्चर्यजनक नहीं लगता? आइए इसे करते हैं।
चौदह दशमलव चार, विद्युत चुंबक। क्रियाकलाप चौदह दशमलव छह। लोहे की लगभग 6 से 10 सेंटीमीटर लंबी एक कील तथा लगभग 75 सेंटीमीटर लंबा विद्युत रोधी यानी प्लास्टिक अथवा कपड़े से ढका हुआ अथवा इनेमल लेपित लचीला तार लीजिए। इस तार को कुंडली के रूप में कील पर कसकर लपेटिए। तार के स्वतंत्र सिरों को किसी स्विच से होते हुए चित्र 14.19 में बताए अनुसार एक विद्युत सेल से संयोजित कीजिए। कुछ पिन इस कील के सिरे पर अथवा इसके निकट लाइए। अब स्विच ऑन कीजिए और पाइए कि क्या होता है। क्या पिन कील की नोक से चिपकते हैं? स्विच ऑफ कीजिए। क्या पिन अब भी कील के सिरे से चिपके हैं? यहाँ पृष्ठ 177 पर चित्र 14.19 दिया गया है। इसमें विद्युत चुंबक का एक चित्र दिया गया है। याद रखिए, इस क्रियाकलाप में एक बार में कुछ सेकंड से अधिक समय तक विद्युत धारा प्रवाहित नहीं करनी है। यदि परिपथ को संयोजित छोड़ दें तो सेल शीघ्र ही दुर्बल हो जाता है।
यहाँ दिए गए क्रियाकलाप में विद्युत धारा प्रवाहित करने पर कुंडली चुंबक की भांति व्यवहार करती है। जब विद्युत धारा का प्रवाह समाप्त हो जाता है तो कुंडली का चुंबकत्व सामान्यतः नष्ट हो जाता है। इस प्रकार की कुंडली को विद्युत चुंबक कहते हैं। विद्युत चुंबकों को अति प्रबल बनाया जा सकता है। ये अत्यंत भारी बोझ उठा सकते हैं। क्या आपको कक्षा छह के अध्याय तेरह में बताए क्रेन के चित्र की याद है? इस प्रकार की क्रेनों के एक सिरे पर प्रायः एक प्रबल विद्युत चुंबक लगा होता है। विद्युत चुंबकों का उपयोग कबाड़ से चुंबकीय पदार्थों को पृथक करने के लिए भी किया जाता है। डॉक्टर दुर्घटनावश आँख में गिरे चुंबकीय पदार्थ के छोटे टुकड़ों को बाहर निकालने में नन्हे विद्युत चुंबकों का उपयोग करते हैं। बहुत से खिलौनों के भीतर भी विद्युत चुंबक लगे होते हैं।
चौदह दशमलव पाँच विद्युत घंटी। हम सभी विद्युत घंटी से भली भांति परिचित हैं। इसमें एक विद्युत चुंबक होता है। आइए जानें विद्युत घंटी कैसे कार्य करती है। चित्र चौदह दशमलव दो शून्य में एक विद्युत घंटी का विद्युत परिपथ दिया गया है। इसमें लोहे के टुकड़े पर तांबे के तार की कुंडली लिपटी होती है। विद्युत चुंबक के निकट लोहे की एक पत्ती लगी होती है, जिसके एक सिरे से हथौड़ा जुड़ा होता है। लोहे की पत्ती के समीप एक संपर्क पेंच होता है। जब लोहे की पत्ती इस पेंच के संपर्क में आती है तो विद्युत परिपथ पूरा हो जाता है तथा कुंडली से विद्युत धारा प्रवाहित होती है, जिससे वह विद्युत चुंबक बन जाती है।
तब ये लोहे की पत्ती को अपनी ओर खींचती है। इस प्रक्रिया में पत्ती के सिरे से जुड़ा हथौड़ा घंटी से टकराता है और ध्वनि उत्पन्न होती है। परंतु जब विद्युत चुंबक लोहे की पत्ती को अपनी ओर खींचता है तो ये परिपथ को भी तोड़ देता है। इससे कुंडली से विद्युत धारा का प्रवाह समाप्त हो जाता है। क्या कुंडली अब भी विद्युत चुंबक बनी रहती है? पृष्ठ 178। यहाँ पृष्ठ 178 पर चित्र 14.20 में विद्युत घंटी का मॉडल और उसका परिपथ दिया गया है। अब कुंडली विद्युत चुंबक नहीं होती, ये लोहे की पत्ती को भी अपनी ओर नहीं खींचती है। लोहे की पत्ती अपनी मूल स्थिति में आकर पुनः संपर्क पेंच से स्पर्श करती है, इससे परिपथ फिर से पूरा हो जाता है। कुंडली से पुनः विद्युत धारा प्रवाहित होती है तथा हथौड़ा पुनः घंटी से टक्कर मारता है। ये प्रक्रिया अति शीघ्रता से दोहराई जाती है। हर बार परिपथ पूरा होने पर हथौड़ा घंटी से टकराता है और इस प्रकार विद्युत घंटी बजती है।
प्रमुख शब्द, बैटरी,
विद्युत परिपथ,
विद्युत अवयव,
लघु पथन,
विद्युत घंटी,
विद्युत चुंबक,
विद्युत फ्यूज, विद्युत साधित्र,
सेल होल्डर, विद्युत का तापीय प्रभाव,
विद्युत का चुंबकीय प्रभाव।
कुंडली।
आपने क्या सीखा?
विद्युत अवयवों को उनके प्रतीकों द्वारा निरूपित करना सुविधाजनक होता है। इनका उपयोग करके किसी विद्युत परिपथ को परिपथ आरेख द्वारा निरूपित किया जा सकता है।
जब किसी तार से कोई विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो वो तार तप्त हो जाता है। ये विद्युत धारा का तापीय प्रभाव कहलाता है। इस प्रभाव के बहुत से अनुप्रयोग हैं।
कुछ विशेष पदार्थों के बने तारों में से जब उच्च विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो वे गर्म होने से पिघलकर टूट जाते हैं। इन पदार्थों का उपयोग विद्युत फ्यूज के निर्माण में किया जाता है, जो विद्युत परिपथों को क्षति तथा आग से बचाते हैं।
जब किसी तार से विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो वो चुंबक की भांति व्यवहार करता है। इसे विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव कहते हैं।
पृष्ठ एक सौ उन्यासी।
लोहे के किसी टुकड़े पर विद्युत रोधी तार से लिपटी विद्युत धारावाही कुंडली को विद्युत चुंबक कहते हैं।
विद्युत चुंबक बहुत सी युक्तियों में उपयोग किए जाते हैं।
अभ्यास एक, विद्युत परिपथों के यहाँ दिए गए अवयवों को निरूपित करने वाले प्रतीक अपनी नोटबुक पर खींचिए। संयोजक तार स्विच ऑफ की स्थिति में, विद्युत बल्ब, विद्युत सेल स्विच ऑन की स्थिति में तथा बैटरी।
दो। चित्र चौदह दशमलव दो एक में बताए गए अनुसार विद्युत परिपथ को निरूपित करने के लिए परिपथ आरेख खींचिए। पृष्ठ एक पर चित्र चौदह दशमलव दो एक दिया गया है, जो कि विद्युत परिपथ का निरूपित चित्र है।
तीन, चित्र चौदह दशमलव दो दो में चार सेल दिए गए हैं। रेखाएँ खींचकर ये निर्दिष्ट कीजिए कि चार सेलों के टर्मिनलों को तारों द्वारा संयोजित करके आप बैटरी कैसे बनाएँगे। यहाँ पृष्ठ एक पर चित्र चौदह दशमलव दो दो दिया गया है। इस चित्र में चार सेल दिए गए हैं।
चार। चित्र चौदह दशमलव दो तीन में बताए गए परिपथ में बल्ब दीप्त नहीं हो पा रहा है। क्या आप इसका कारण पता लगा सकते हैं? परिपथ में आवश्यक परिवर्तन करके बल्ब को प्रदीप्त कीजिए। यहाँ पृष्ठ एक पर चित्र चौदह दशमलव दो तीन दिया गया है। पृष्ठ 180।
पाँच, विद्युत धारा के किन्हीं दो प्रभावों के नाम लिखिए।
छह। जब किसी तार से धारा प्रवाहित करने के लिए स्विच को ऑन करते हैं तो तार के निकट रखी चुंबकीय सुई अपनी उत्तर दक्षिण स्थिति से विक्षेपित हो जाती है। स्पष्ट कीजिए।
सात, यदि चित्र चौदह दशमलव दो चार में बताए गए विद्युत परिपथ में स्विच को ऑफ किया जाए तो क्या चुंबकीय सुई विक्षेप बताएगी? यहाँ पृष्ठ 180 पर चित्र चौदह दशमलव दो चार दिया गया है, जिसमें विद्युत परिपथ में स्विच को ऑफ करके बताया गया है।
आठ। रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। क। विद्युत सेल के प्रतीक में लंबी रेखा उसके रिक्त स्थान टर्मिनल को निरूपित करती है।
ख, दो या अधिक विद्युत सेलों के संयोजन को रिक्त स्थान कहते हैं।
ग। जब किसी विद्युत हीटर के स्विच को ऑन करते हैं तो इसका रिक्त स्थान रक्त तप्त यानी लाल हो जाता है।
घ, विद्युत धारा के तापीय प्रभाव पर आधारित सुरक्षा युक्ति को रिक्त स्थान कहते हैं।
नौ। यहाँ दिए गए कथनों पर सत्य अथवा असत्य अंकित कीजिए।
क, दो सेलों की बैटरी बनाने के लिए एक सेल के ऋण टर्मिनल को दूसरे सेल के ऋण टर्मिनल से संयोजित करते हैं। सत्य या असत्य।
ख।
जब किसी फ्यूज में से किसी निश्चित सीमा से अधिक विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो वह पिघलकर टूट जाता है। सत्य अथवा असत्य।
ग। विद्युत चुंबक चुंबकीय पदार्थों को आकर्षित नहीं करता। सत्य या असत्य।
घ। विद्युत घंटी में विद्युत चुंबक होता है। सत्य या असत्य।
दस। क्या विद्युत चुंबक का उपयोग किसी कचरे के ढेर से प्लास्टिक को पृथक करने के लिए किया जा सकता है? स्पष्ट कीजिए।
पृष्ठ एक सौ इक्यासी। ग्यारह। मान लीजिए कि कोई विद्युत मिस्त्री आपके घर के विद्युत परिपथ में कोई मरम्मत कर रहा है। वह तांबे के एक तार को फ्यूज के रूप में उपयोग करना चाहता है। क्या आप उससे सहमत होंगे? अपने उत्तर के लिए कारण दीजिए।
बारह। जुबैदा ने चित्र चौदह दशमलव चार में बताए अनुसार एक सेल होल्डर बनाया था। इसे एक स्विच और एक बल्ब से जोड़कर कोई विद्युत परिपथ बनाया। जब उसने स्विच को ऑन की स्थिति में किया तो बल्ब दीप्त नहीं हुआ। परिपथ में संभावित दोष को पहचानने में जुबैदा की सहायता कीजिए।
तेरह। चित्र चौदह दशमलव दो पाँच में बताए गए अनुसार विद्युत परिपथ में क, जब स्विच ऑफ की स्थिति में है तो क्या कोई भी बल्ब दीप्त होगा?
ख, जब स्विच को ऑन की स्थिति में लाते हैं तो बल्बों ए, बी तथा सी के दीप्त होने का क्रम क्या होगा? यहाँ पृष्ठ 181 पर चित्र 14.25 दिया गया है। इसमें एक विद्युत परिपथ और तीन बल्ब यानी ए, बी और सी बताए गए हैं।
पहेली तथा बूझो ने कुछ दिन पहले एक जादू के खेल का आनंद लिया। जादूगर ने स्टैंड पर लोहे का एक बॉक्स रखा। फिर उसने बूझो को बुलाकर उससे बॉक्स को उठाने के लिए कहा। बूझो ने बॉक्स को आसानी से उठा लिया। अब उस जादूगर ने कुछ बुदबुदाते हुए बॉक्स पर छड़ी घुमाकर अपने करतब करने शुरू किए। उसने पुनः बूझो से बॉक्स को उठाने के लिए कहा। इस बार तो बूझो उसे हिला भी नहीं सका। जादूगर फिर कुछ बुदबुदाया और बूझो ने बॉक्स को आसानी से उठा लिया। बूझो और पहेली सहित सभी लोग इस प्रदर्शन से अत्यधिक प्रभावित थे और ये समझ रहे थे कि जादूगर के पास कोई अलौकिक शक्ति है। परंतु इस अध्याय को पढ़ने के पश्चात पहेली ये सोच रही है कि क्या वास्तव में इस युक्ति में कोई जादू था अथवा इसमें कोई विज्ञान सम्मिलित था। क्या आप ये अनुमान लगा सकते हैं कि इसमें विज्ञान से संबंधित कौन सी युक्ति सम्मिलित हो सकती है? पृष्ठ एक सौ बयासी।
विस्तारित अधिगम, क्रियाकलाप और परियोजना कार्य। एक, चित्र 14.17 में बताए गए विद्युत परिपथ को पुनः बनाइए। कुंजी को ऑन की स्थिति में लाइए तथा सावधानी पूर्वक ये प्रेक्षण कीजिए कि चुंबकीय सुई किस दिशा में विक्षेपित होती है। स्विच ऑफ करके विद्युत धारा का प्रवाह रोकिए। शेष परिपथ को यथास्थिति में रखते हुए केवल सेल के टर्मिनलों के संयोजन उत्क्रमित कर, यानी उलट कर कर दीजिए। ऑप्शन, यानी उलट दीजिए। पुनः स्विच ऑन कीजिए तथा चुंबकीय सुई के विक्षेप को दिशा नोट कीजिए। पुनः स्विच ऑन कीजिए तथा चुंबकीय सुई के विक्षेप की दिशा को नोट कीजिए। अपने प्रेक्षणों का कोई उचित स्पष्टीकरण सोचिए। यहाँ पृष्ठ 182 पर चित्र 14.26 दिया गया है। इस चित्र में रेलवे सिग्नल का कार्यकारी मॉडल दिया गया है। इस मॉडल को कुंडली, लोहे की कील, धागे और गत्ते की सिग्नल और गत्ते के सिग्नल की मदद से बनाया गया है।
दो, बीस, चालीस, साठ तथा अस्सी फेरों के चार विद्युत चुंबक बनाइए। इन्हें एक एक करके दो सेलों की बैटरी से संयोजित कीजिए। विद्युत चुंबक को पिनों के बॉक्स के पास लाइए। इसके द्वारा आकर्षित किए जाने वाले पिनों की संख्या ज्ञात कीजिए। विद्युत चुंबकों की प्रबलता की तुलना कीजिए।
तीन, विद्युत चुंबक की सहायता से आप चित्र 14.26 में बताए अनुसार रेलवे सिग्नल का एक कार्यकारी मॉडल बना सकते हैं।
पृष्ठ एक सौ तिरासी। चार, विद्युत साधित्रों की मरम्मत करने वाली किसी दुकान पर जाइए। दुकान के इलेक्ट्रीशियन से विविध प्रकार के फ्यूज तथा एमसीबीज देने के लिए निवेदन कीजिए और उनसे ये समझने का प्रयास कीजिए कि ये कैसे कार्य करते हैं।
क्या आप जानते हैं, विद्युत बल्ब के आविष्कार का श्रेय प्रायः थॉमस अल्वा एडिसन को दिया जाता है। यद्यपि इनसे पूर्व भी अन्य वैज्ञानिक इस पर कार्य कर चुके थे। एडिसन विलक्षण प्रतिभा के व्यक्ति थे। उन्होंने विद्युत बल्ब, ग्रामोफोन, चलचित्र कैमरा तथा कार्बन प्रेषक सहित तथा कार्बन प्रेषक सहित लगभग 1300 आविष्कार किए। उन्हीं के आविष्कारों ने बाद में टेलीफोन के आविष्कार को सुगम बनाया। यहाँ पृष्ठ एक सौ तिरासी पर चित्र 14.27 दिया गया है। यह चित्र महान वैज्ञानिक थॉमस अल्वा एडिसन का है। थॉमस अल्वा एडिसन सन अठारह से 1931 ईस्वी।
इसी के साथ 18 पाठों की इस पुस्तक का पाठ चौदह शीर्षक विद्युत धारा और इसके प्रभाव यहाँ समाप्त हुआ। वाचन शालिनी सिंह और वैभव श्रीवास्तव।
तकनीकी नियंत्रण बटी लैंगलिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग जगबंधु जाना, निर्माण एवं निर्देशन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.